स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel all CBSE education in Hindi में। दोस्तों आज का वीडियो BA.1ST YEAR के जो प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं उनके लिए होने वाला है। और पहले ही मैंने अपडेट्स में बता दिया का था आपको कि हिस्ट्री का सिलेबस आपका स्टार्ट होने वाला है। BA प्रोग्राम SAMESTER-1 के जो स्टूडेंट है, SAMESTER-1 जिनका पेपर होने वाला है, उसी का जो सिलेबस है हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहला चैप्टर है आपका इतिहास लेखन की प्रवृत्तियाँ व स्रोतों का सर्वेक्षण। तो आज हम स्रोत के बारे में देखेंगे। इतिहास लेखन की जो प्रवृत्तियाँ है उसके बारे में अभी नहीं बताया गया है, तो वो आगे बता दिया जाएगा। तो आज हम भारतीय इतिहास के स्रोत, जो भारत का इतिहास है उसको जानने के लिए हम तीन स्रोत जो है का उपयोग करते हैं। तीन स्रोत है ऐसे, पहला है पुरातात्विक स्रोत, दूसरा है साहित्यिक स्रोत और तीसरा है विदेश यात्रियों के विवरण। तो ये तीन स्रोत है जिससे हम भारतीय इतिहास को जान सकते हैं। तो आज हम आज इस वीडियो में हम पुरातात्विक स्रोत देखेंगे क्या होता है, और जो आपके पेपर में क्वेश्चन बनेगा कि भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में पुरातात्विक स्रोतों का सर्वेक्षण करें। पुरातात्विक स्रोत किस प्रकार मदद करते हैं हमें इतिहास के बारे में जानने के लिए, ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। या आपका दो क्वेश्चन बन जाएगा, भारतीय इतिहास को जानने के लिए पुरातात्विक स्रोत व साहित्यिक स्रोतों का वर्णन करें। तो ऐसे आपसे जो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो एक क्वेश्चन आपको पता है कि 20 नंबर का होता है, तो 20 नंबर में आपको ये नहीं है कि सिर्फ दो पेज लिख दिया हो गया या चार पेज लिख दिया हो गया। इसमें आपको कम से कम आठ पेज, आठ से दस पेज तक लिखने पड़ेंगे, तब आपको 20 में से 20 मिलेंगे। तो मैंने पहले ही ऐसे बना दिया है कि आपको जो है पूरे नंबर मिल सके एग्जाम में। पुरातात्विक स्रोत के ऊपर सिर्फ ये वीडियो होने वाला है और पुरातात्विक स्रोत में ही आपके कम से कम 7 पेज तक जाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं पुरातात्विक स्रोतों की सहायता से इतिहास लेखन। पहला है आपका, तो स्टार्ट करते हैं सिक्के। तो सिक्के के बारे में जो पहले आप सिक्के लिखेंगे उसके फिर बारे में बताएँगे सिक्के की आ, कैसा है, बनावट कैसी है या कहाँ से पाए गए। तो पढ़ते हैं हम आगे। हमें सिक्के धरातल के ऊपर व नीचे दोनों जगहों से प्राप्त हुए हैं। सिक्के क्या है, एक तो धरातल यानी ज़मीन के नीचे व ज़मीन के ऊपर दोनों जगह से प्राप्त हुए हैं। इसके अध्ययन को मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। इसके अध्ययन को मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। सिक्के भारत के उन कालों से संबंधित जानकारी का महत्वपूर्ण स्रोत है। जिस काल के वह सिक्के हैं उस समय की जानकारी के लिए प्रमुख, प्रमुख जो स्रोत है, महत्वपूर्ण स्रोत है, वो है सिक्के। सिक्के को क्या है, दो कालों में विभाजित किया जाता है। इसे दो कालों में विभाजित किया जाता है। एक सिकंदर के आक्रमण से पहले, जब सिकंदर का आक्रमण नहीं हुआ था उससे पहले, और दूसरा सिकंदर के आक्रमण के बाद। तो दो कालों में इसे विभाजित, विभाजित किया जाता है।
तो आगे देखते हैं, सिकंदर के आक्रमण के बाद के काल में भारत के सिक्के में सुधार हुआ था और उस पर कई चीज़ें उत्कीर्ण की जाने लगी। जो सिकंदर का जो आक्रमण हुआ था उसके बाद क्या हुआ कि जो भारत के सिक्के थे उसमें कुछ बदलाव हुए थे, उसमें सुधार हुआ, उसके ऊपर कलाकृतियाँ की गई, उत्कीर्ण की जाने लगी। यानी सिक्के के ऊपर क्या है, उत्कीर्ण की जानी, कई चीज़ें बनाने लगी, लग जाने लगी, जिसमें मुख्य है सोना, चांदी, तांबा, शीशा आदि। कई बार इन्हें बनाने के लिए मिट्टी के सांची का भी प्रयोग किया जाता था और यह इतिहास लेखन में निम्न प्रकार से सहायक है। तो क्या है, इसमें क्या बदलाव आया कि क्या क्या है कि कभी ये चांदी, सोने, तांबे और शीशा आदि के रूप में ये बदलता रहा है। और जो ये था आपका सिक्का, अब सिक्के जो है आपकी एक सब हेडिंग है। अब इसके पॉइंट जो है ये है राजवंशों का पता लगाना, पहला पॉइंट। सिक्के के माध्यम से हमें यह भी ज्ञात होता है कि किस शासक का शासन कितने वर्षों तक रहा। कैसे पता लगता है? क्योंकि जो राजा हुआ करते थे वो क्या करते थे, सिक्कों के ऊपर जो है वो जो है वो तिथियाँ छिपवा छपवाते थे। तो जिनके कारण क्या है, हम जो सिक्कों के माध्यम से कई सारी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं, उनमें से एक राजवंशों का पता लगाना। दूसरा है अर्थव्यवस्था की जानकारी। तो अर्थव्यवस्था की जानकारी भी हमें सिक्कों से पता चलती है। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है इसमें। सिक्कों से हमें विभिन्न कालों के विभिन्न शासकों के शासन की अर्थव्यवस्था का भी पता चलता है, क्योंकि यह अनुमान लगाया जाता है कि सिक्के कई जो सिक्के हैं वो कई धातुओं से बनाए जाते थे। कई धातुओं मैंने बता दिया आपको, सोने, चांदी, तांबा और शीशा, ये चार धातु थे जिनसे जो है सिक्के बनाए जाते थे। तो सिक्के कई धातु से बनाए जाते थे और यदि किसी शासक के शासनकाल में सोने के सिक्के के प्रमाण मिलते हैं तो यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि उसकी अर्थव्यवस्था ऊंचाइयों पर थी। अगर किसी शासक जो है शासन शासक के काल के अगर हमें सिक्के प्राप्त हुए, अगर वह सोने के होंगे तो हम यह अंदाज़ा लगाएँगे कि जो उस समय की अर्थव्यवस्था थी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। ऐसे ही यदि यदि किसी राज्य के शासनकाल में चांदी के सिक्के मिलते थे तो यह अंदाज़ा लगाया जाता था कि अर्थव्यवस्था सोने के मुकाबले, यानी सोने का सिक्का उसके मुकाबले कमज़ोर थी। और ठीक इसी प्रकार तांबा और शीशे के क्रम में भी अंदाज़ा लगाया जाता है। तो ये क्या है कि अर्थव्यवस्था की जानकारी में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं सिक्के। नेक्स्ट है आपका धार्मिक विवरण। तो धार्मिक विवरण में क्या क्या है? सिक्कों से हमें यह भी पता चलता है कि उस काल में किस देवी देवताओं की पूजा की जाती थी, क्योंकि ज़्यादातर राजाओं ने अप, जो अपने काल में जो सिक्के क्या थे, एक तरफ अपनी तस्वीर लगाते थे और दूसरी तरफ अपनी देवताओं की। तो इसके कारण भी क्या है, हम जो वहाँ जो धार्मिक विवरण है उससे हमें परिचित हो पाते हैं। तो देखते वैसे क्या लिखा है इसमें।
क्योंकि ज़्यादातर राजाओं ने अपने काल के सिक्के में एक तरफ अपना मुद्रांकन करवाया और दूसरी तरफ देवी देवताओं का मुद्रांकन करवाया था। इससे यह भी पता चलता है कि जनता और राजा किस देवी देवताओं के उपासक थे। तो ये था आपका जो है धार्मिक विवरण भी हमें सिक्कों के माध्यम से मिल जाती है। नेक्स्ट है आपका भाषा संबंधी जानकारी। सिक्कों के माध्यम से हमें उस काल के भाषाओं के बारे में भी पता चलता है, क्योंकि राजा सिक्कों पर कुछ ना कुछ लिखवाया जरूर करता होगा, तो जिससे क्या है हम वहाँ की भाषा की जानकारी संबंधी जो जानकारी वो भी पा सकते हैं। तथा जब हम सिक्कों को देखते हैं तो हमें विभिन्न प्रकार विभिन्न काल की भाषाओं का ज्ञान प्राप्त होता है। तो हमें कई कालों का जो है ज्ञान, भाषाओं का ज्ञान प्राप्त होता है, तो भाषा संबंधी जानकारी भी हमें सिक्कों से मिल सकती है। पांचवा है साम्राज्य विस्तार, सिक यानी क्षेत्र विस्तार। सिक्कों से हमें विभिन्न साम्राज्य की सीमाओं का भी पता चलता है और यह अनुमान लगाया जाता है कि जिस राजा के सिक्के जितनी दूर तक पाए गए अनुमानित उनका राज्य वहाँ तक फैला हुआ था। यानी साम्राज्य विस्तार में सिक्के कैसे मदद करते हैं कि जिस राजाओं के सिक्के जो है कि जितनी दूर तक पाए गए, मान लो अगर दिल्ली में रहते हैं तो वो अगर हमें उत्तर प्रदेश तक पा गए, पाए गए तो उनका जो क्षेत्र विस्तार है माना जाएगा कि वो उत्तर प्रदेश तक उनका जो है क्षेत्र फैला हुआ था। तो सिक्कों के माध्यम से क्षेत्र साम्राज्य का विस्तार जो है ये भी जानने को मिलता है। तो ये था आपका सिक्के के बारे में सिर्फ। नेक्स्ट है आपका दो है अभिलेख और सिक्के है। तो अब अभिलेख के बारे में जानेंगे। अभिलेख प्राचीन भारत के इतिहास में सबसे विश्वसनीय स्रोत माना जाता है। अभिलेख क्या है? सबसे विश्वसनीय, यानी जिसके ऊपर हम विश्वास कर सके ऐसा स्रोत माना जाता है अभिलेख। इसके अध्ययन को पुरालेख शास्त्र कहा जाता है। ये अभिलेख विभिन्न प्रकार के पत्थरों, धातुओं, स्तंभों, मोहरों, तामपत्र, तामपात्रों आदि पर उत्कीर्ण किए जाते थे। जो अभिलेख है वो इन चीज़ों पर उत्कीर्ण यानी लिखे जाते थे। अभिलेखों के मुख्य दो प्रकार की लिपियों का प्रचलन था। अभिलेखों की भी लिपियाँ होती थी, वो दो प्रकार की होती थी। उस समय दो प्रकार का प्रचलन था, एक था ब्राह्मणी और दूसरा था खरोष्ठी। लेकिन क्या है, जैसे जैसे समय जो है बीतता गया वैसे वैसे विभिन्न स्थानों पर विभिन्न भाषाओं में उन्हें लिखा जाने लगा। उन्हें पाली, प्राकृतिक तो कहीं तमिल, तेलुगु व संस्कृत में भी लिखा गया। तो ये थोड़ी आपकी थी अभिलेख के बारे में। आप बता देंगे कि अभिलेख होता क्या है, कहते किसे है। तो इन अभिलेखों को मुख्य तौर पर दो वर्गों में विभाजित किया जाता है या दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक है राजकीय अभिलेख, जिन्हें शाही अभिलेख भी कह सकते हो आप, और एक निजी अभिलेख है। तो शाही राजकीय अभिलेख के बारे में देखेंगे हम। ये अभिलेख राजा व उनके पदाधिकारियों द्वारा जारी किया जा किए जाते थे। इन अभिलेखों में से अशोक के आदेश पत्र सबसे प्राचीन है।
तथा अब तक अशोक के चौदह बड़े बड़े तथा अनेकों छोटे अभिलेखों की पहचान की गई है। तो राजकीय अभिलेख क्या है? क्या है कि वो राजा व उनके पदाधिकारी हो, यानी कोई जो उनका मंत्री परिषद है, मंत्री उंत्री है, तो उनके द्वारा जो है राजकीय अभिलेख जारी किए जाते हैं। और अशोक के आदेश पत्र सबसे प्राचीन है। इन अभिलेखों में जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं तो उनमें क्या अशोक के जो आदेश पत्र है वो अभिलेखों पर ही लिखवाते थे आदेश पत्र, तो वो क्या है सबसे प्राचीन है। तथा अब तक अशोक के जो है चौदह बड़े बड़े तथा अनेकों छोटे अभिलेखों की पहचान की गई है। तो ये था आपका राजकीय अभिलेख। दूसरा है निजी अभिलेख। निजी अभिलेखों की संख्या शाही अभिलेखों की संख्या से कहीं ज़्यादा थी, यानी निजी अभिलेख जो थे वो शाही अभिलेख या राजकीय अभिलेख है उनसे कहीं ज़्यादा था तथा उनसे भी उस समय की शासनकाल की जानकारियाँ प्राप्त होती है। तथा क्या है, निजी अभिलेखों के भी से भी हमें क्या है उस समय की शासन व्यवस्था का पता चलता है। तथा धार्मिक भवनों के दीवारों पर उत्कीर्ण लेख मुख्य रूप से प्राचीन भारत के सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक पहेलियों पर प्रकाश डालते हैं। यानी धार्मिक भवनों, यानी ऐसे आपने देखे होंगे मंदिर, मंदिर तो उसके ऊपर क्या है लिखे हुआ करते थे, उत्कीर्ण किए जाते थे अक्षर। तो उसे देखकर जो है प्राचीन भारत के सामाजिक और धार्मिक सांस्कृतिक पहेलियों जो पहेलियाँ हैं उन पर भी प्रकाश डालते हैं। तो और नेक्स्ट है आपका अभिलेखों से हमें यह भी पता चलता है कि उस समय की भू व्यवस्था किस प्रकार की थी। क्यों? क्योंकि क्या है उस अभिलेखों में जिक्र है कि कौन सी जमीन ब्राह्मणों और भिक्षुओं व मंदिरों को दान में दी गई। तो ये था आपका पुरातात्विक स्रोत इतिहास लेखन में सहायक, जो इतिहास को लिखने में पुरातात्विक स्रोत किस प्रकार सहायक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और I hope कि आपको ये पूरा समझ आ गया होगा अच्छे तरीके से। और ये जो है आपको 20 में से 20 नंबर दिला दिला सकता है अगर आपसे पूछा गया जाए कि पुरातात्विक स्रोतों की सहायता से इतिहास लेखन लिखिए। कई घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, तो मैं सीधा ही बना रहा हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। और आपकी बुक देखी मैंने, बहुत ही थोड़ है, हार्ड है बुक, तो मुझे भी समझ नहीं आया, तो मैंने इसको बहुत मुश्किल से करके इजी किया है। तो बहुत इजी लैंग्वेज में कहीं नहीं मिलेगा आपको। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और कमेंट करके बताएँ कि बच्चे नेक्स्ट वीडियो चाहते हैं कि नहीं, क्योंकि मेरा जो है मोटिवेशन बढ़ेगा तभी मैं वीडियो डालूंगा बीए प्रोग्राम की। तो मिलता हूँ आपसे अगले और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।